नमस्कार दोस्तों, ये है मेरा छोटा सा बेबी अकाउंट 67 लेवल का। इस अकाउंट को आप लोग अक्सर मेरी वीडियोस में देखते रहते होंगे। इसके क्यू सेक्शन में जाकर देखें तो अभी मेरे पास कोई भी Legendary Cue ओपन नहीं हुई है। ये एक क्यू ऐसी है जो लास्ट पीस पर रुकी हुई है, बाकी कुछ क्यूज़ के एक एक पीस खुले हुए हैं। आज इस अकाउंट में मेरे पास ये वाला Golden Shot आया है। इसमें आज का फर्स्ट प्राइज़ चार लेजेंडरी बॉक्सेज है। सेकंड प्राइज़ का सिक्सटी कैश मैं ऑलरेडी कलेक्ट कर चुका हूँ। इसको इनडायरेक्ट प्ले करना पड़ेगा। आमतौर पर इस तरह के शॉट देखकर नए प्लेयर्स घबरा जाते हैं। इनडायरेक्ट शॉट प्ले करना वैसे भी कठिन होता है और यहाँ तो इनडायरेक्ट के साथ साथ बॉल को टेबल के बीच में रोकने की कैलकुलेशन भी लगानी पड़ती है। तो बहुत सारे नए प्लेयर्स इसको या तो स्किप करके गेम पर चले जाते हैं या उल्टा सीधा हिट कर देते हैं और नतीजा होता है ज़ीरो बेनिफिट। अब इस ज़ीरो बेनिफिट की जगह हंड्रेड परसेंट बेनिफिट कैसे लेंगे, यही बात मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। अगर आप हमारे चैनल के playlist सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर आपको एक ये playlist मिलेगी। हालांकि इस playlist में बहुत से वीडियोस हैं, लेकिन सब आपके बहुत काम के हैं, क्योंकि इन सभी वीडियोस में 8 Ball Pool के लगभग लगभग सभी Golden Shot हिट करने के लिए उनके एम और किस शॉट में कितनी पावर यूज़ करनी है सब बिल्कुल कायदे से डिटेल में समझाया गया है। अगर आपने ये सब वीडियोस देख ली तो आपके पास कोई भी लकी शॉट या Golden Shot आए, आप बहुत आसानी से उसको हिट करके मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हो। गेम के बाकी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर भी playlist बनी हुई है, टाइम निकाल कर आप उन्हें भी देख सकते हैं। दोस्तों, मेरा चैनल बहुत छोटा सा है और मैं कोई स्टार या सेलिब्रिटी भी नहीं हूँ जो मीडिया वाले या टीवी वाले आकर आपको मेरे चैनल के बारे में बताएंगे, इसलिए ये काम भी मुझे ही करना पड़ता है। पहले आप मेरी वीडियोस देखना, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इस काम में कोई पैसा खर्च नहीं होता है। वीडियोस फालतू की लगें या कुछ कमी महसूस हो तो कमेंट करके बता दीजिए कि मुझे क्या सुधार करना चाहिए। तो अब वापस आते हैं अपने Golden Shot पर। इस शॉट को प्ले करने के लिए मैंने सेलेक्ट की है एक ऐसी क्यू जिसकी पावर फोर है। क्यू का नाम क्या हो इससे कोई मतलब नहीं है, बस केवल पावर फोर होनी चाहिए। तो ये क्यू मैंने क्यों सेलेक्ट की है इसका पूरा रीज़न इस वीडियो में डिटेल में समझाया गया है। ये आपको playlist में भी मिल जाएगी और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। इसे आप देखेंगे तो खुद ही समझ जाएंगे कि मैंने फोर पावर की क्यू क्यों यूज़ की है।
ये वाला जो Golden Shot है इसमें एम सेट करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इसमें आपको जैसी पोजीशन मिलेगी बिल्कुल स्ट्रेट आपको वैसे ही रखनी है, बिल्कुल भी एम को इधर उधर हिलाना नहीं है। ये इसके पावर के डायमेंशंस हैं, यहाँ पर से पावर बार पर थर्ड लाइन से थोड़ा सा नीचे। इसके बाद एक दो तीन चार, चार सेकंड तक रुकने के बाद आप शूट कर देंगे। बिल्कुल एग्जैक्ट टारगेट को सेंटर पर हिट किया है। तो इसका एम बहुत आसान था और इसकी पावर कितनी यूज करनी है ये भी मैंने आपको बता दिया है और जूम करके दिखा भी दिया है। अब देखते हैं कौन सी क्यू हमारे पास खुलती हैं। तो ये ओपन हुआ पहला बॉक्स, एक्सियन क्यू का पीस एक ओपन हो गया है। दूसरे बॉक्स में लेज़र क्यू का सेकंड पीस आ गया। अब ये तीसरा बॉक्स ओपन हो रहा है। यस, इसमें मेरे पास जो एक पीस पर अटकी हुई थी इन्फर्नो क्यू, वो मेरी ओपन हो गई और यही मेरे इस अकाउंट की पहली Legendary Cue है। लास्ट एक बॉक्स और बचा हुआ है, इसमें सांगरी ला क्यू एक पीस ओपन हो गया है। तो दोस्तों, मेरे इस छोटे अकाउंट की पहली Legendary Cue ओपन हो चुकी है। उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। वीडियो अगर आप पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर दे दें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।